नमस्कार दोस्तों, मैं शुभागी वशिष्ट आपका स्वागत करती हूँ निर्देशित ध्यान में। आज का निर्देशित ध्यान है वाइट लाइट मेडिटेशन या श्वेत प्रकाश ध्यान। श्वेत प्रकाश ध्यान में हमारा शरीर और हमारा मन दोनों एक सकरात्मक उर्जा को अनुभव करते हैं। मन में नई उर्जा का अनुभव होता है। और जैसे हम सब जानते ही हैं कि सफेद रंग प्रतीक है शान्ती का, प्योरिटी का, तो आज हम इस निर्देशित ध्यान में अपने भीतर शान्ती को और गहरा करेंगे। और अपने भीतर एक नई उर्जा, एक सकरात्मक उर्जा का अनुभव करेंगे। मैं आप सभी से अनुरोद करती हूँ कि आप एक सुक आसन में बैठ जाएं, जहां पर भी आप कमफटेबल हों, चाहे जमीन पर जैसे मैं बैठी हूँ, या आप चेयर पर या बेट पर भी बैठ सकते हैं। अपने पैरों को ख्रॉस करना है, या अगर आप कुर्सी पर बैठे हैं, तो पैर के उपर पैर रखना है। हम अपने हातों की उंग्लियों की बीच में उंग्लियों को डालेंगे, और उसे अपनी गोद में रखेंगे। कोमलता से धीरे से हम अपनी आखे बंद करेंगे और जब तक मैं ना कहूं तो आप कोशिश करें कि आप अपनी आखे ना खोले तो चलिए शुरू करते हैं निर्देशित ध्यान और आप ये तीन लौक लगा लीजे पेरो को क्रोस हाथों की उंगलियों की बीच में उंगलियों को और धीरे से कोमलता से हम आखे बंद कर ले और इस समय अपना पूरा ध्यान पाहर से भीतर की और लगाएं अपने शरीर को पूरी तरह से आराम दायक स्तिती में रखे हो सके तो अपने रीड की हड़ी को सीधा रखे और अपने कंधों को धीला छोड़ दे और इस समय तीन गहरी लंबी श्वासे ले नाक के द्वारा लेते हुए एक शण मात्र उसे अपने भीतर रोके और मूँ से उसे बाहर जाने दे एक लंबी गहरी श्वास लेते हुए एक शण मात्र उसे रोके और मूँ से उसे पूरी तरह से बाहर छोड़ दे एक बार और गहरी लंबी श्वास लेते हुए एक शण मात्र उसे अपने भीतर रोके और मूँ से उसे बाहर जाने दे आकरी बार गहरा लंबा श्वास लेते हुए और पूरी तरह से उसे धीरे धीरे बाहर छोड़ते हुए अब अपना ध्यान अपनी सरल कोमल प्रकृतिक श्वासों पर लगाए श्वासों के प्रती पूरी तरह से जागरुक रहना है श्वासों का भीतर आना और श्वासों का बाहर जाना कुछ नहीं करना है कहीं नहीं जाना है सिर्फ रहना है अपनी श्वासों के साथ कुछ नहीं जाना है जैसी भी श्वासे चल रही है उन्हें वैसे ही चलने दे उन्हें कोई भी बदलाव ना करे अपनी श्वासों के साथ जुड़े रहना है अगर इस समय कोई विचार आ रही है या कोई भाव आ रहा है उनका आंकलन नहीं करना है सिर्फ एक साक्षी भाव से उन्हें देखना है याव याव से लाव नाव से उन्हें कर दोड़े नहीं भाव से लुड़े लेगे बदलावान आंकलन वगने प्रहाई कर रहाँ भाव से लोग कर दो भाव से लोगना है जैसे जैसे आप अपनी श्मासों के प्रती जागरुख हो रहे हैं आपका शरीर और आपका मन एक गहरी शान्ती में स्थिर्ता में गहरा उतरता जा रहा है प्रती जापका में गहरा रहा है आपके शरीर, का हर एक अंग, हर एक हिस्सा, पूरी तरह से शान्थ होता जा रहा है. आपके शरी के शरी तरह से शान्थ होता है. झाल झाल इस गहरी शान्ती में अनुभव करें कि आपके सर के उपर एक श्वेत प्रकाश की गेंद है इस श्वेत प्रकाश की गेंद जो आपको सहेता करेगी शान्ती में और गहरा उतर नेखी और आपके भी तर एक नई उर्जा का अनुभव कराएगी एक सकरात्मक उर्जा का इस समय महसूस करें कि यह प्रकाश आपके सर से प्रवेश कर रहा है आपके शरीर में यह श्वेत प्रकाश आपके सर के हर एक अंग में फैल रहा है सर के हर एक कोने में अगर कहीं पर भी कोई तनाव है यह प्रकाश उस तनाव को डिजॉल्व कर रहा है और धीरे धीरे यह प्रकाश नीचे की और आता हुआ आपके माथे पर आता हुआ माथे के हर एक हिस्से में फैलता हुआ और यह श्वेत प्रकाश धीरे धीरे आपके चहरे पर आता हुआ आपकी आखों पर आपके नाख पर आपके कानों पर आपके होटों पर पर यह प्रकाश पूरी तरह से आपके चहरे पर फैल चुका है चहरे की हर एक मसल को पूरी तरह से शान्त करता हुआ और धीरे धीरे यह श्वेत प्रकाश आपके गर्दन में फैलता हुआ गर्दन की हर एक मास पेशियों को शान्त करता हुआ पूरी तरह से शान्त धीरे धीरे गर्दन से उतरता हुआ आपके कंधों पर आता हुआ अगर कंधों में कोई बोज है, कोई तनाव है यह प्रकाश हर कोने पर फैलता हुआ उस तनाव को पूरी तरह से दूर करता हुआ कंधों को पूरी तरह से रिलाक्स करता हुआ अब धीरे धीरे यह प्रकाश और नीचे की और जाता हुआ आपके छाती की और छाती के पीचों पीच आपके हिर्दे केंद्र में यह श्वेत प्रकाश फैलता हुआ पर इस समय आप महसूस करें कि यह प्रकाश आपके हिर्दे केंद्र को एक फूल की भाती आपका हिदय केंद्र खिल रहा है खुल रहा है पूरी तरह से महसूस करें अपने हिर्दे केंद्र को पूरी तरह खिलते हुए इस श्वेत प्रकाश से यह श्वेत प्रकाश आपके हिदय केंद्र से शरीर के हर एक होने में फैलता हुआ हर एक हिस्से में फैलता हुआ महसूस करें यह है प्रकाश सर्च से लेकर पाउ की उंगलियों में पूरी तरह से फैल चुका है शरीर का हर एक कन इस श्वेत प्रकाश से भर चुका है धीरे धीरे महसूस करें कि यह प्रकाश आपके हिदय केंद्र से बाहर की और फैल रहा है जहां बैठे है यह प्रकाश हर दिशा में फैल रहा है यह श्वेत प्रकाश पूरी तरह से जिस कमरे में आप बैठे है हर दिशा में उस कमरे के फैल चुका है कमरे के हर एक कोने में यह प्रकाश फैलता ही जा रहा है कर दो कर दो दोड़़्पटा टुका है यह चरता है यहाँ जा बाहा है पर प्रकाश प्रकाशन how तो भी जापवड़़गई जा तरहा है यह झाल रहा है और धीरे धीरे ये प्रकाश आपके पूरे घर में फैलता हुआ हर एक कमरो में फैलता हुआ आपके पूरे घर के परिवार जनों पर फैलता हुआ परिवार के हर एक सदस्य पर ये हश्वेत प्रकाश फैल रहा है अवार कर दाने हुआ उस्पल्गचपके है तो उसा उसर मुआपके प्रॉष्छा एक है के प्रॉचपके है यिवार के शावश्व पॉआ धीरे धीरे यह प्रकाश आपके पूरे इलाखे में फैल चुका है जहां आप रहते हैं यह प्रकाश फैलता ही जा रहा है भड़ता ही जा रहा है धीरे धीरे अब यह प्रकाश आपके बहा है आपके पूरे राज्य में फैल चुका है कि पूरे राज्य की दिशाओं में फैल चुका है यह श्वेद प्रकाश धीरे धीरे अब यह प्रकाश आपके पूरे देश में फैल चुका है आपका पूरा देश इस श्वेद प्रकाश के चादर में ढख चुका है धीरे धीरे अब यह प्रकाश आपके देश से दूसरे देशों में भी जा रहा है और भड़ता जा रहा है फैलता जा रहा है यह श्वेद प्रकाश धीरे धीरे यह पूरे देश से पूरी प्रिथ्वी पर प्रिथ्वी पर रहने वाले हर एक व्यक्ति जीव जन्तू हर पर यह प्रकाश फैल चुका है इस समय अनुभव करें कि हर व्यक्ति प्रसन्य है हर जगा पूरे ब्रह्मांड में शांती का अनुभव हो रहा है इस सकरात्मक उर्जा को अपने भीतर पूरी तरह से महसूस करें पूर्णता का अनुभव करें तरह से महसूस करें अनुभव करें पूर्णता का अनुभव करें इस खुशी को, इस प्रसंता को, इस पूनता को अपने भीतर कहरा उतारते हुए धीरे धीरे हम वापस आते हुए इस श्वेत प्रकाश को, अपने हिदे में लेकर आते हुए इस सकरात्मक उड़जा को, अपने भीतर लेकर आते हुए आखरी एक मिनट प्रवजा देट झाल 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 दस सेकंड नो आठ साथ धीरे धीरे हम वापस आते हुए छे, पाच, चार, तीन, दो, एक और शुन्डे धीरे धीरे हम सजक हो जाए अपने शरीर के प्रती सजक हो जाए अपने आसपास के वातावरन के प्रती और जब भी आप तैयार हो धीरे से आप अपने पैरों की उंगलियों को हिला सकते हैं हातों की उंगलियों को हिला सकते हैं और धीरे से अपने हातों की हतेलियों को खोले और अपनी आखों पर रखे कुछ शन मात्र के लिए अपना समय ले आखे खोले और हाथ हटाए एक मुस्कुराहट के साथ तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ कि आपको ये श्वेत प्रकाश ध्यान करके अपने भीतर एक शान्ती का अनुभव हुआ होगा या सकरात्मक उर्जा का अनुभव हुआ होगा इस ध्यान को आप कभी भी कर सकते हैं जब भी आपको लगे कि आपको शान्ती को अनुभव करना है या नई उर्जा का अनुभव करना है आप ये ध्यान कर सकते हैं और कभी हमें लगता है कि हम दूसरों को प्यार या उनको उर्जा देना चाते हैं, तब भी आप ये ध्यान कर सकते हैं, और सोचें कि ये जो श्वेत प्रकाश है, ये उन पर जा रहा है, उनके हिदय में जा रहा है, तो तब भी आप इस ध्यान को कर सकते हैं. तो ऐसे ही दोस्तों ध्यान करते रहिए हर दिन एक नया दिन है एक नई यात्रा है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आप ऐसे ही बने रहें PMC हिंदी पर